Carpal tunnel, tunnel syndrome can easily be cured, इसको आसानी से हम ठीक कर सकते हैं। तो basically again carpal tunnel syndrome में रीजनरेशन एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, न्यूरो रीजनरेशन एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और इसके बारे में मैंने दोनों चीज बता दिया, मेटाबॉलिज्म ठीक करना है और रीजनरेशन इंप्रूव करना है, तो ये ठीक हो जाएगा। Carpal Tunnel Syndrome ऐसे ही चीजों के लिए ये प्रोग्राम बिल्डर, इसको डिजाइन किया गया। It is design for problems like neuromusculoskeletal जो बोलते हैं, तो Carpal Tunnel Syndrome उसमें से आता है, जो कि basically it's a neuro issue. इसमें दो फैक्टर होते हैं, either it is getting pinched at the spine, spine की स्ट्रेंथ अगर कमजोर है तो Carpal Tunnel Syndrome आएगा, और neuro degenerative disease like diabetes हो गया, मेटाबॉलिक डिजीज जिसे कहते हैं, हार्ट डिजीज, ब्लड प्रेशर हो गया, थायराइड हो गया, उसकी वजह से ये आता है। ये दोनों चीजें ही ठीक हो सकती हैं कुंभक से, ठीक है ना। तो स्पाइन की स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए we are already giving a full module. तो there are basically three parts of the module. One is called as Kumbhak therapy, the other is called as Anganyasa, the third one is called as Marma Vinyasa. Marma Vinyasa जो या फिर हठ विन्यास कहते हैं, ये जो है ये पूरे बॉडी के मूवमेंट के साथ में ब्रेथ होल्ड कंबाइन करता है। ये चीज जो है बॉडी की अलाइनमेंट करेगी और आपके स्पाइन की स्ट्रेंथ को इंप्रूव करेगी। स्पाइन में जैसे स्ट्रेंथ आएगा, Carpal Tunnel, tunnel जो कि पिंचिंग स्पाइन की वजह से हो रहा वो ठीक हो जाएगा। अगर न्यूरो डीजनरेशन की वजह से हुआ है तो मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करके कुछ समय तक अगर काम करेंगे तो रीजनरेशन पॉसिबल है, होना आपको दिखेगा भी, आपकी प्रॉब्लम्स कम होते हुए भी दिखाई देंगी।